नमस्कार साथियों, शेखावाटी यूनिवर्सिटी के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए बहुत बड़ी अपडेट है। आपका जो 2023-24 का जो सेशन है उसके अंदर आपकी एग्जाम में कुछ नए चेंजेज होने वाले हैं। इस बार आपकी पहली बार तो सेमेस्टर एग्जाम है वो होने वाली है, साल में दो बार एग्जाम होगी। इसके साथ ही यहाँ पे आपको दिया हुआ है कि आज जो अपडेट है उसके बारे में हम बात करेंगे। तो यहाँ पे आपके जो कॉलेज स्टूडेंट जितने भी हैं तो उनके लिए आंतरिक मूल्यांकन होगा। जिस तरह से आपकी बोर्ड क्लासेज के अंदर 20% नंबर जाते थे उसी तरह से आपके 20% नंबर जुड़ेंगे। लेकिन बोर्ड क्लासेज में ये होता था कि आपको 20 नंबर फ्री के मिलते थे, लेकिन यहाँ पे आपका आंतरिक मूल्यांकन होगा। जितने नंबर आपके आ रहे हैं उसी के अकॉर्डिंग आपको नंबर मिलेंगे और इसमें भी आपको पास होना ज़रूरी है। कंपलसरी है कि अगर इसमें आप पास होते हो तो आपके पेपर में जो पास होना है वो दोनों का क्राइटेरिया अलग-अलग रहने वाला है, मतलब दोनों चीज़ों में आपको पास होना ज़रूरी है। इसके अलावा आज हम बात करेंगे कि आपकी जो एग्ज़ाम फॉर्म है वो कब तक भरे जाने वाले हैं, सेमेस्टर एग्ज़ाम है वो कब तक होगी, इन सब के बारे में इस वीडियो के अंदर हम चर्चा करने वाले हैं। तो वीडियो को बिना स्किप किए लास्ट तक देखते रहें। चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, क्योंकि शेखावाटी यूनिवर्सिटी से रिलेटेड जो भी अपडेट होगी वो आपको इस चैनल पे मिलती रहेगी। सबसे पहले चलते हैं हम न्यूज़ की तरफ जो आज की है, जिसके अंदर बताया गया है कि बोर्ड परीक्षा के सत्रांक की तर्ज पर कॉलेजों में इसी सत्र से लागू होगा। अब कॉलेज में भी प्रथम वर्ष के विद्यार्थियों का होगा आंतरिक मूल्यांकन, पास होना भी जरूरी, मार्कशीट में 20% अंक जुड़ेंगे। देखो दो बड़ी अपडेट है इसमें। देखो आपके लिए पहली बात तो ये है कि आपके सत्रांक मिलेंगे। जिस तरह से आपको 20 नंबर स्कूलों में मिलते थे बोर्ड क्लासेज में, उसी तरह से आपको जो यहाँ पे भी सत्रांक मिलने वाले हैं। इसमें देखो बड़ी बात ये है कि आपका जो फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट है और कोई भी जो स्टूडेंट है सेकेंड ईयर के हो, फाइनल ईयर के हो, उनके लिए ये बात लागू नहीं होती। पहली बात तो ये है। दूसरी बात, जितने भी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं उनके लिए सत्रांक लागू होगा और यहाँ पे आपका आंतरिक मूल्यांकन होने वाला। आंतरिक मूल्यांकन के बारे में आगे बात करेंगे हम, आंतरिक मूल्यांकन क्या है, किस तरह से होगा। इसमें भी आपको पास होना जरूरी है। मतलब आपको ये 20 नंबर का मतलब ये मान लो कि आपका आंतरिक मूल्यांकन है, एक टाइप से मान लो पेपर या मान लो कोई भी इस तरह से कि मतलब आपका मूल्यांकन होने वाला है, तो उसमें आपको पास होना भी जरूरी है। इसके अलावा मार्कशीट में 20% अंक जुड़ेंगे, मतलब आपका जो पेपर 100 नंबर का होता था वो अब 80 नंबर का होगा, 20 नंबर आपके ये वाले जुड़ने वाले। तो इसमें आप देख सकते हो कॉलेजों में अब बोर्ड परीक्षा के सत्रांक अंकों की तरह आंतरिक मूल्यांकन होगा, इसके अंक मूल अंक तालिका में जुड़ेंगे। फर्क इतना है कि बोर्ड परीक्षा में सत्रांक तो जुड़ते हैं, लेकिन सत्रांक व मूल परीक्षा में अलग-अलग पास होना जरूरी नहीं होता, जबकि कॉलेज के आंतरिक व एग्जाम दोनों में पास होना जरूरी है। देखो स्कूलों में क्या होता था कि जैसे मान लो आपको 33 नंबर पास होने के लिए चाहिए, अगर 20 नंबर आपको स्कूल से मिल गए तो मात्र आपको 13 नंबर लाने पड़ते थे। लेकिन यहाँ पे ऐसा नहीं है, मतलब आपको ये अलग मान लो कि 20 नंबर का आपका एक पेपर टाइप ही है कि मतलब 20 नंबर का आपका आंतरिक मूल्यांकन होने वाला है, इसमें आपको पास होने पड़ा पास होना पड़ेगा। इसके अलावा जैसे मतलब 80 नंबर का आपका पेपर होने वाला है, तो उसमें भी आपको पास होना पड़ेगा। मतलब दोनों में अलग अलग पास होना पड़ेगा। ऐसा नहीं है कि आप पेपर में पास हो रहे हो तो आपको ये वाले नंबर भी मिल जाएंगे, इनका फ़ायदा मिल जाएगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। इसमें जितने नंबर आएंगे वो आपको मिलेंगे, पेपर में जितने नंबर आएंगे आपको वो मिलने वाले हैं। इसके बाद देखो यहाँ पे सरकारी व प्राइवेट कॉलेजों में रेगुलर स्टूडेंट्स अब पढ़ाई से मन नहीं चुरा सकेंगे और न ही क्लास में ज़्यादा अनुपस्थित रह सकेंगे। अब सेमेस्टर एग्जाम के साथ इंटरनल एग्जाम भी करवाने के निर्देश प्राप्त हुए हैं। मतलब सेमेस्टर एग्जाम तो आपकी होने ही वाली है, इसके साथ आपकी इंटरनल एग्जाम भी होगी। मतलब आपकी सौ साल में दो बार एग्जाम तो होगी, एक सेमेस्टर एग्जाम अभी मिड टर्म की और उसके बाद आपकी फाइनल एग्जाम। जिस तरह से हाफ ईयरली होती थी उसके बाद आपकी फाइनल एग्जाम, तो उसी तरह से यहाँ पे आपकी सेमेस्टर एग्जाम होगी, लेकिन इसमें भी आपको इंटरनल एग्जाम से और गुजरना पड़ेगा। मतलब ये आंतरिक मूल्यांकन जिसको हम कह रहे हैं, तो वो आपको यहाँ पे देने होंगे। अब छात्रों को रेगुलर क्लास ज्वाइन करने के साथ ही संबंधित सब्जेक्ट टीचर के बराबर संपर्क में रहना होगा, क्योंकि कॉलेजों में स्नातक प्रथम वर्ष में इसी सत्र से आंतरिक मूल्यांकन भी होंगे। इसमें पास होना भी जरूरी है। ये मूल्यांकन संबंधित कॉलेज में पढ़ाने वाले शिक्षक ही करेंगे। मतलब जो आपके टीचर हैं, जो आपको सब्जेक्ट पढ़ा रहे हैं, वो ही आपका आंतरिक मूल्यांकन करेंगे और मूल्यांकन के बाद ऑनलाइन आंतरिक मूल्यांकन के नंबर भेजेंगे। मतलब आपका जो ऑनलाइन आपके ये नंबर है वो भी आपके यहाँ से भेजे जाएंगे। इसके बाद देखो यहाँ पे दे रखा है स्टूडेंट्स की उपस्थिति, व्यवहार, खेल में भागीदारी के अंक होंगे। स्नातक प्रथम वर्ष में सेमेस्टर सिस्टम पूर्व में शुरू हो चुका है। इसके अलावा इंटरनल एग्जाम भी होंगे, यानी पेपर सौ अंकों का है तो पचास पचास अंकों के प्रथम और द्वितीय पेपर चालीस चालीस अंकों के और दस इंटरनल टेस्ट दस दस अंक के होंगे। देखो थोड़ा समझते हैं इसको। जैसे मान लो एक पेपर आपका सौ नंबर का है, उसमें आपके पचास पचास नंबर के दो पेपर होते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे आपके जो पेपर हैं वो चालीस चालीस नंबर के ही होंगे और दस दस नंबर का मतलब बीस नंबर आपके क्या होंगे, आंतरिक मूल्यांकन के होने वाले। कॉलेज में पढ़ने वाले स्टूडेंट्स का आंतरिक मूल्यांकन उनके अपने व्यक्तिगत प्रदर्शन पर आधारित होगा। इसमें स्टूडेंट्स की उपस्थिति, उनके व्यवहार, विषय की समझ व खेल समेत अन्य क्रियाकलापों के बीस फीसदी अंक निर्धारित होंगे। अब यहाँ पे दे रखा आपका मूल्यांकन का निर्धारण कॉलेज अपने स्तर पर करेंगे। मतलब ये इसमें अपने जो कॉलेज जो भी है वो अपना निर्धारण करेंगे किस तरह से स्टूडेंट्स को नंबर देने। राधेश्याम are Morarka PG college के प्राचार्य डॉक्टर सुरेंद्र सिंह नौल ने बताया कि आंतरिक मूल्यांकन का निर्धारण कॉलेज स्तर पर ही होगा। इसके तहत स्टूडेंट्स की उपस्थिति व अन्य शैक्षिक गतिविधियों को शामिल करते हुए मूल्यांकन किया जाएगा। हालांकि कोर्सेज चाहे तो अपने स्तर पर आंतरिक मूल्यांकन के लिए स्टूडेंट्स का लिखित टेस्ट भी ले सकता है। मतलब कॉलेज अगर चाहे तो स्टूडेंट्स का आ, मतलब टेस्ट भी ले सकता है रिटर्न में।
कॉलेज में सेमेस्टर एग्जाम के साथ स्टूडेंट्स को इंटरनल एग्जाम में भी पास होना पड़ेगा। कॉलेज शिक्षा आयुक्तालय ने इस संबंध में सभी कॉलेज के प्राचार्यों को इंटरनल एग्जाम की तैयारी के लिए कहा है। मतलब आपकी इंटरनल एग्जाम भी इसके अंदर होने वाली है। दो चीज़ें हैं यहाँ पे। अब देखो, इसके अलावा हम यहाँ पे बात करने वाले हैं। देखो, आपको समझ में आ गया होगा कि इंटरनल एग्जाम पहली बात तो आपके फर्स्ट ईयर के जितने भी स्टूडेंट हैं उनके लिए होने वाली है, और यहाँ पे आपको बीस परसेंट नंबर मिलने वाले, वो भी सिर्फ आपका मूल्यांकन होगा। इसमें आपको कितने नंबर मिलते हैं उसके हिसाब से उसमें पास भी होना ज़रूरी है। उसके अलावा आपका पेपर का पैटर्न है वो अलग रहेगा, बस आपका नंबर है वो जैसे मान लो सौ नंबर का पेपर होता था वो अस्सी नंबर का हो जाएगा अब, ठीक है। इसके बाद हम बात करते हैं, अभी जैसे मान लो कि सभी के मन में एक डाउट है कि सेमेस्टर एग्जाम होने वाली है, और जो यूनिवर्सिटी ने पहले जो डेट डाली थी कि मतलब आपके दिसंबर में जो सेमेस्टर एग्ज़ाम हो जाएंगे, उसके बाद जून में आपके सेकंड एग्ज़ाम होने वाले हैं, फाइनल एग्ज़ाम होने वाले हैं, लेकिन अभी तक यूनिवर्सिटी ने कॉलेज के फॉर्म स्टार्ट नहीं किए, एग्ज़ाम फॉर्म अभी तक स्टार्ट नहीं हुए। तो आप जैसे मान लो अब दिसंबर चल रहा है तो दिसंबर में मतलब अभी तक आपके एग्ज़ाम फॉर्म स्टार्ट नहीं हुए, और यहाँ पे हम कल्पना कर रहे हैं कि आपकी जो सेमेस्टर एग्ज़ाम है तो वो दिसंबर में तो होने का कोई सवाल ही पैदा नहीं होता। मतलब जनवरी के फर्स्ट वीक में या सेकंड वीक में, वो भी अगर आप भी एक दो दिन में अगर फॉर्म आपके स्टार्ट हो जाते हैं तब तो आपकी जनवरी में हो जाएगी, लेकिन जनवरी के लास्ट तक जाने की संभावना है। उसके बाद आपकी जून में है वो फाइनल एग्जाम होने वाली है। ज़्यादा परेशानी फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हैं उनको आने वाली है, बाकी जो सेकेंड ईयर फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं वो अपनी फाइनल एग्जाम की तैयारी करते रहें, उनकी एक ही बार एग्जाम होने वाली है और वो आपकी जैसे मतलब मार्च में या अप्रैल में जिस तरह से पहले करवाई जाती थी उसी के अकॉर्डिंग होगी। सिर्फ और सिर्फ जो सेमेस्टर एग्ज़ाम का जो सिस्टम है इसमें आपकी दो बार एग्ज़ाम लगेगी, तो उसमें एक आपकी जनवरी में हो सकती है और आगे जो एग्ज़ाम होगी वो जून तक हो सकती है। तो इस तरह की यहाँ पे अपडेट थी। इसके अलावा भी अगर मन में कोई डाउट हो तो कमेंट बॉक्स में बता सकते हो, या फिर आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम ग्रुप का, व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दिया वो ज्वाइन कर लेना, वहाँ पे पर्सनल में डीएम कर देना। और इस तरह की अपडेट थी, मिलते नेक्स्ट अपडेट के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद।